जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel Star Study Centre में। आज से UP polytechnic प्रवेश परीक्षा 2023 के लिए group E1 के जितने छात्र छात्राएं हैं उनके लिए बैच स्टार्ट हो रहा है। आज के इस क्लास का सबसे पहला प्रश्न आप सभी के स्क्रीन पर है। पूछा गया है सेब में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं। देखिए, जैसे प्रश्न आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं ठीक इसी प्रकार के बहुविकल्पीय प्रश्न आपके कंप्यूटर सेट्स में दिखाई देंगे और यहाँ पर जो राइट विकल्प होगा उसी पर आपको माउस पॉइंटर से क्या करना होगा, लेफ्ट बटन प्रेस करके क्लिक करना होगा। तो चलिए, पहला प्रश्न स्क्रीन पर है, सेब में कितने गुणसूत्र पाए जाते हैं। यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा, चौंतीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। और ये जो संख्या है ये टू एन है, यानी कि डिप्लॉइड नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न स्क्रीन पर है, तितली में पाए जाने वाले गुणसूत्रों की संख्या है। यहां पर भी आपका two N number of chromosome पूछा गया है। चार विकल्प है। पहला विकल्प है 380 गुणसूत्र, दूसरा विकल्प है 456 गुणसूत्र, तीसरा विकल्प है 190 गुणसूत्र और चौथा विकल्प है आप सभी का ऑप्शन नंबर डी, चौथा विकल्प के रूप में चार यहां पर लिखा हुआ है। इस प्रश्न के लिए राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, तितली में पाए जाने वाले गुणसूत्रों की जो संख्या है वह 380 है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। बहुत ही आसान सा प्रश्न स्क्रीन पर है, युग्मक होते हैं, कैसे होते हैं? अगुणित, बहुगुणित, द्विगुणित या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। यहाँ पे युग्मकों की प्रकृति पूछी गई है, तो इस प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। युग्मक जो होते हैं वो हैप्लॉइड होते हैं, हिंदी में बात करें तो अगुणित होते हैं। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। चौथा प्रश्न स्क्रीन पर है, युग्मक से रिलेटेड प्रश्न है, युग्मकों के निर्माण की क्रिया क्या कहलाती है? युग्मक के निर्माण की क्रिया क्या कहलाती है? युग्मक जनन, निषेचन, भ्रूणोद्भव या फिर ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। यहां पर देखिए नहीं, आप लोग क्या करिए लिख लीजिए, मिसटाइप हो गया है। चलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, युग्मकों के निर्माण की प्रक्रिया या क्रिया क्या कहलाती है भैया? युग्मक जनन कहलाती है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। पांचवां प्रश्न स्क्रीन पर है आप सभी के, पूछा गया है केले में कायिक जनन होता है। केले में कायिक जनन होता है कंद के द्वारा, प्रकंद के द्वारा, अंतःभूस्तारी से या फिर घनकंद से। यहाँ पर देखिए इस प्रश्न का जो राइट आंसर होगा आप सभी का ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। केले में कायिक जनन जो है वो राइजोम्स के द्वारा होता है, हिंदी में बात करें तो प्रकंद के द्वारा होता है। जबकि कंद के द्वारा होने वाला कायिक जनन का उदाहरण कौन सा है, तो आपका आलू है। क्या है? आलू है, पोटैटो। इसमें ट्यूबर जो है सहायता करते हैं रिप्रोडक्शन में।
चलिए आते हैं अगले प्रश्न पर। छठवां प्रश्न स्क्रीन पर है, पूछा गया है पार्थीनियम किस कुल का खरपतवार है। देखिए पार्थीनियम आप सभी के स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, ये मेरा खुद का बनाया हुआ हर्बेरियम है और यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं पार्थीनियम की एक स्पीसीज आपको दिख रही है और स्पीसीज कौन सी है, पार्थीनियम हिस्टेरोफोरस है। और ये जो है खरपतवार किस कुल का है, तो कुल कंपोजिटी या फिर फैमिली कंपोजिटी। इसी कुल को एक अन्य नाम से भी जानते हैं, एस्ट्रेसी के नाम से भी जानते हैं। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। सातवां प्रश्न स्क्रीन पर है, द्विनिषेचन डबल फर्टिलाइजेशन पाया जाता है शैवालों में, अनावृत बीजी में, आवृत बीजी में या फिर कवक में। यहाँ पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, द्विनिषेचन क्या है, एक स्पेसिफिकेशन है किसका, डबल फर्टिलाइजेशन, एक स्पेसिफिकेशन किसका है, आवृत बीजी का है, एंजियोस्पर्म्स का है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। आठवां प्रश्न स्क्रीन पर है आप सभी के, पूछा गया है बकरी का औसत गर्भधारण काल कितने दिनों का होता है। बकरी का औसत गर्भधारण काल कितने दिनों का होता है, 213 दिनों का, 148 दिनों का, तिरसठ दिनों का या फिर 661 दिनों का। इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, बकरी का औसत गर्भधारण काल ये जो है भैया 148 दिनों का होता है। अब यहाँ पे आपको कुछ जीवों के औसत गर्भधारण काल के बारे में बताते हैं, जिनको आप लोग क्या करेंगे, अपने लेखनी के द्वारा अपने कॉपी में क्या करेंगे, लिख लेंगे। देखिए ये जो ऑप्शन सी दिया है तिरसठ दिनों का, ये जो होगा गर्भधारण काल किसका, देख लीजिएगा बिल्ली का होगा, ठीक है, बिल्ली का तिरसठ दिन है, कुत्ता का भी तिरसठ दिन है। इसी तरह से ऑप्शन ए जो दो सौ दो सौ तेरह दिनों का दिया गया है, ये किसका है भैया, बंदर का है। और बात करें चूहे की, तो चूहे में जो औसत गर्भधारण काल पाया जाता है वो बाईस दिनों का होता है लगभग। वहीं पर बात करें हाथी की, तो हाथी में छः सौ इकतालीस दिनों का गर्भधारण काल पाया जाता है, जो कि क्या है, औसत है, एवरेज है, ठीक है, दो चार दस दिन इधर उधर हो सकता है। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। नौवां प्रश्न स्क्रीन पर है, किस हार्मोन को दुग्ध उत्क्षेपण हार्मोन भी कहा जाता है? किस हार्मोन को दुग्ध उत्क्षेपण हार्मोन भी कहा जाता है? यहां पे इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ऑक्सीटोसिन को कहा जाता है। ऑक्सीटोसिन को कौन से हार्मोन के नाम से भी जानते हैं? तो दुग्ध उत्क्षेपण हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। दसवां प्रश्न स्क्रीन पर है, पारिस्थितिकी आतंकवादी के रूप में जाना जाता है। पारिस्थितिकी आतंक आतंकवादी के नाम से जाना जाता है किसको? शीशम के वृक्ष को। तो ना भैया ना, बिल्कुल नहीं, ये जो है हमारा इकोनॉमिकली फायदेमंद फायदे वाला पेड़ है, ठीक है। देखिए लकड़ी दरवाजे की जो लकड़ी होती है, चौखट वगैरह बनवाते हैं, वो शीशम का पेड़ कितना मजबूत होता है। इसी तरह से ऑप्शन बी देख लीजिए, यूकेलिप्टस, ऑप्शन सी दिया है अमरूद और ऑप्शन नंबर डी दिया है कारा। तो कारा क्या है? ये एक प्रकार का एल्गी है।
कारा क्या है? एक प्रकार का एल्गी है। उसी तरह से अमरूद देखिए, ये भी आपका इकोनॉमिकली फायदेमंद है। और ऑप्शन बी यहाँ पर देखिए यूकेलिप्टस, यही आपका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा। पारिस्थितिकी आतंकवादी के नाम से जाना जाता है, यूकेलिप्टस को जाना जाता है। और भैया क्यों जाना जाता है, आखिर हम आतंकवादी के नाम से क्यों जानते हैं? तो ये जो वाटर टेबल पाया जाता है डब्ल्यू टी बी, ठीक है, जल तालिका को क्या करते हैं, ये ध्वंस कर देते हैं, विध्वंस कर देते हैं, जल तालिका का बिल्कुल गड़बड़ कर देते हैं। तो इसीलिए क्या कहते हैं, यूकेलिप्टस को पारिस्थितिकी आतंकवादी कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आज का क्लास आप सभी को समझ में आया होगा। मिलते हैं अगले क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।